ये 10 प्लस टू प्लस थ्री का स्ट्रक्चर क्या है? ये वो स्ट्रक्चर है जिसमें से आप और मैं पढ़कर निकले हैं दोस्तों। क्या कभी आपने सोचा ये 10 प्लस टू प्लस थ्री के स्ट्रक्चर में हमारी पढ़ाई क्यों होनी चाहिए? यानी टेंथ क्लास तक बच्चा सारे सब्जेक्ट्स को पढ़ेगा, फिर ट्वेल्थ क्लास में वो अपना स्पेसिफिक सब्जेक्ट चूज करेगा, उसके बाद में प्लस थ्री यानी कि ग्रेजुएशन लेवल में जाकर वो अपने सब्जेक्ट्स को ढंग से पढ़ सकेगा। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कोठारी कमीशन को। कोठारी कमीशन पढ़ना बहुत ही ज्यादा जरूरी है अगर हमें एजुकेशन सिस्टम को ढंग से समझना है तो। चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों मैं आपको ये कोठारी कमीशन की पूरी स्टोरी ढंग से समझाने की कोशिश करता हूँ जिससे आपको स्टोरी ठीक से समझ में आए। देखो, जब आज़ादी मिली हमें तो उस वक्त हमारा देश गरीब था, तो हमारी गवर्नमेंट का सबसे बड़ा चैलेंज ये था कि जनता को तीन चीज़ें मुहैया करवाई जाए। यानी तीन चीज़ें बहुत ज़रूरी थी उस वक्त, रोटी, कपड़ा और मकान। एजुकेशन पर फोकस नहीं किया क्योंकि उस वक्त ज़रूरी यही था। इसके बाद बहुत टाइम बाद जाके गवर्नमेंट का ध्यान गया शिक्षा पर कि एजुकेशन भी ज़रूरी है, एजुकेशन के बिना हमारा देश आगे नहीं बढ़ सकता। तो गवर्नमेंट ने शिक्षा पर फोकस किया, लेकिन शिक्षा पर फोकस कैसे किया? जितने भी कमीशन बने वो शिक्षा को टुकड़ों में बांट रहे थे। यानी जितने भी कमीशन बने, कोठारी कमीशन के आने से पहले जितने भी कमीशन बने, कुछ तो फोकस कर रहे थे अपर लेवल की एजुकेशन को, यानी कि यूनिवर्सिटी के लेवल की एजुकेशन को, कुछ स्कूल लेवल की जिसमें बच्चे पढ़ते हैं, कुछ और भी ऊपर के लेवल की एजुकेशन को फोकस कर रहे थे, कुछ मिड लेवल की। तो कुल मिलाकर पूरे ओवरऑल एजुकेशन सिस्टम पर किसी ने भी फोकस नहीं किया, और वो फोकस किसने किया दोस्तों? कोठारी कमीशन ने। अब आता है साल 1964, जब भारत सरकार को फील हुआ कि वाकई में देश में एक राष्ट्रीय शिक्षा नीति होनी चाहिए। तो उस समय यूजीसी के चेयरमैन थे दौलत सिंह कोठारी। इन्हीं को हम डीएस कोठारी बोलते हैं दोस्तों। डीएस कोठारी, डीएस कोठारी आपने नाम सुना होगा। इनको भारत सरकार ने बुलाया और कहा कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति पर काम करो। अब डीएस कोठारी अपनी पूरी टीम के साथ में जाते हैं और 100 दिन तक भारत में, पूरे भारत में घूमते हैं और टेस्ट करते हैं कि कौन सी यूनिवर्सिटी में कैसे पढ़ाई हो रही है। इन्होंने फोकस किया कि लैंग्वेज को लेकर क्या इशू है। अगर हमारा देश का युवा पढ़ रहा है तो बदले में उसे नौकरी भी मिलनी चाहिए, वो नहीं मिल रही है, क्यों नहीं मिल रही है? और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो ये है कि फ्यूचर में किस चीज़ की नीड है, फ्यूचर में जिस तरह की नीड हो उसी तरह का एजुकेशन सिस्टम हमें बनाना चाहिए। अब हम लोग कुछ फैक्ट्स पर नज़र डालते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि ये कैसे कैसे बना और इसने क्या-क्या काम किया। सबसे पहले तो ये बना था 14 जुलाई 1964 को, और इसके चेयरमैन कौन थे? दौलत सिंह कोठारी, डीएस कोठारी, जो कि यूजीसी के चेयरमैन थे। अब इनका काम क्या था?
इनका काम ये था कि प्राइमरी लेवल से लेकर जिसमें बच्चों को पढ़ाया जाता है हायर लेवल तक, जब तक बच्चा कॉलेज कंप्लीट कर लेता है तब तक एक स्टैंडर्डाइज, एक स्टैंडर्ड में एक पैटर्न तैयार करना कि ऐसे ऐसे एजुकेशन देनी चाहिए एक बच्चे को जब वो स्कूल में घुसता है और जब वो कॉलेज पास आउट करता है तब तक। और ये पैटर्न क्या था दोस्तों? Ten plus two plus three, यानी टेन यानी टेंथ क्लास तक सारे सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे, फिर उसके बाद प्लस टू में आप अपनी पसंद का कोई भी सब्जेक्ट ले सकते हो, फिर उसके बाद में प्लस थ्री यानी कॉलेज में जाकर उसी सब्जेक्ट को ठीक से पढ़ सकते हो ग्रेजुएशन लेवल तक। अब इस कमीशन में सत्रह मेंबर्स थे दोस्तों। कितने मेंबर्स थे? सत्रह, जिसमें से बारह मेंबर्स तो इंडियंस थे, बाकी के पांच मेंबर्स बाहर के थे, फॉरेनर थे। पांचों पांच अलग अलग कंट्रीज से थे, एक इंग्लैंड से था, एक अमेरिका से, फ्रांस से, जापान से और रशिया से। और जेपी नायक, नाम नोट कर लो, जेपी नायक इसके मेंबर सेक्रेटरी थे। अब एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं कि ये जो कोठारी कमीशन बना था ना दोस्तों, ये एक अकेला कमीशन नहीं था। कोई भी चीज़ एकदम से नहीं बन जाती, इसके पहले पांच कमीशंस बने थे, लेकिन उनमें कमी क्या थी, वो एजुकेशन के किसी एक हिस्से पर फोकस करते थे। कुछ तो यूनिवर्सिटी लेवल को फोकस करते थे, कुछ सिर्फ बच्चों के स्कूल लेवल को फोकस करते थे, प्राइमरी लेवल को, कुछ मिड के लेवल को फोकस करते थे। लेकिन इन्होंने क्या किया, एंटायर एजुकेशन सिस्टम पर फोकस किया। अब इस कमीशन के अंदर बारह तो टास्क फोर्स थी और सात वर्किंग ग्रुप्स थे दोस्तों। नौ हज़ार लोगों का इन लोगों ने इंटरव्यू लिया था सौ दिन के अंदर। और ये सब करने के बाद में, सर्वे करने के बाद में, इंटरव्यू लेने के बाद में इन्होंने एक रिपोर्ट बनाई दोस्तों। उस रिपोर्ट को इन्होंने चार भागों में डिवाइड कर दिया, यानी चार सेक्शंस बना दिया उस रिपोर्ट के। अब दोस्तों इसके बाद मैं बात करने वाला हूं बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ की, आप ढंग से सुनना। देखो, इस कमीशन ने बात की थी इंक्रीज इन प्रोडक्टिविटी। ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको ढंग से सुनना। इन्होंने कहा कि शिक्षा सिर्फ ज्ञान के लिए नहीं होनी चाहिए, ज्ञान के साथ साथ वो हमारे देश को कुछ देनी भी चाहिए। यानी बच्चा पढ़ के निकले अच्छी बात है, लेकिन पढ़ने के बाद में वो हमारे समाज में कुछ योगदान भी करना चाहिए। पहली चीज़ तो ये कही इन्होंने, इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको नोट करना। दूसरी चीज़ क्या कही इन्होंने कि नेशनल और सोशल इंटीग्रेशन को प्रमोट करना चाहिए। इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, जिसको नोट कर लेना, आज तक वो चीज़ लागू नहीं हो पाई है। कॉमन स्कूल सिस्टम, यानी सभी बच्चों के लिए एक कॉमन स्कूल होना चाहिए जिसमें सभी को बराबर एजुकेशन दी जाएगी। लेकिन आज ऐसा है क्या? आज ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जिनके पास पैसा है वो अपने बच्चों को अच्छे स्कूल में पढ़ाते हैं, और जिनके पास नहीं है उनके बच्चे गवर्नमेंट स्कूल्स में पढ़ते हैं, जहां पर अभी तक तो टीचर्स अच्छे से काम नहीं करते। और इन्होंने एक फॉर्मूला दिया था दोस्तों, इसको लिख लेना, थ्री लैंग्वेज फार्मूला। तीसरी चीज़ इन्होंने कही कि एजुकेशन में मॉडर्नाइजेशन होना चाहिए, यानी नई चीज़ों को अपनाना सीखना चाहिए टीचर्स को। आज भी इंडिया में बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स हैं, जो बहुत सारे स्कूल्स और कॉलेजेस में पढ़ाते हैं लेकिन टेक्नोलॉजी को समझ नहीं पा रहे हैं, मॉडर्नाइजेशन को समझ नहीं पा रहे हैं, इसकी वजह से वो वो पढ़ा नहीं पा रहे हैं बच्चों को। तो एजुकेशन में मॉडर्नाइजेशन होना चाहिए। चौथी चीज़ इन्होंने बोली, सोशल, मॉरल और स्पिरिचुअल वैल्यूज़ भी शामिल होनी चाहिए। तो ये सारी बात इन्होंने की। अब मैं स्ट्रक्चर की बात करता हूं दोस्तों कि इन्होंने क्या स्ट्रक्चर डिजाइन किया। ये ten plus two plus three का स्ट्रक्चर जो दिया था इन्होंने ही दिया था। इनके ये स्ट्रक्चर देने से पहले ग्रेजुएशन सिर्फ दो साल की होती थी, दो साल के अंदर बंदा ग्रेजुएट हो जाता था। इन्होंने अपना एक स्ट्रक्चर दिया जिसमें पहले प्री प्राइमरी होगा, फिर प्राइमरी होगा, फिर अपर प्राइमरी होगा, फिर सेकेंडरी होगा, फिर सीनियर सेकेंडरी होगा, उसके बाद में जाके कॉलेज में जाएगा बच्चा। तो आज हम लोग जिस स्ट्रक्चर से पढ़ते हुए आए हैं दोस्तों, ten plus two plus three वाले में, ये सारा कोठारी कमीशन की रिकमेंडेशन की वजह से ही है। अब इस कमीशन ने अपनी रिपोर्ट जो दी थी ना दोस्तों, 21 महीने के बाद में गवर्नमेंट को सबमिट की थी, 29 जून उन्नीस सौ छियासठ, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून 1966 में। और पूरे 100 दिनों तक, कितने दिनों तक, 100 दिनों तक इन्होंने पूरे देश में सर्वे किया था। अब इस वीडियो को खत्म करते करते एक आखिरी बात मैं आपको बताना चाहूंगा। देखो, ऐसा कोई भी कमीशन बनता है ना, जैसे कोठारी कमीशन बना, मैकॉलेज मिनट आया, तो ये जितने भी कमीशंस बनते हैं या फिर कोई भी समिति बनती है ना, इन सब का काम होता है सर्वे करना, अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करना, गवर्नमेंट के लिए अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करना, ठीक है। इन कमीशंस ने जो बोल दिया गवर्नमेंट को मानना ही मानना है, ऐसा नहीं होता। गवर्नमेंट खुद से विचार विमर्श करती है, सोचती है कि वाकई में हमें ये चीज़ इंप्लीमेंट करनी भी चाहिए या नहीं, ठीक है ना। तो ये ज़रूरी नहीं है कि अगर इस कमीशन ने कोई रिपोर्ट दे दी तो गवर्नमेंट बाध्य है उस रिपोर्ट को फॉलो करने के लिए, नहीं, गवर्नमेंट अपने हिसाब से विचार करेगी और फिर बाद में अप्लाई करेगी इन चीज़ों को। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई है दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।